देश के साथ गद्दारी करना बंद कर दो। ये नफरत फैला के धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, मजहब के नाम पे, अगड़े पिछड़े के नाम पे किसी को बर्बाद मत करो। जो है हिटलर ने कहा था कि किसी कौम को, किसी समाज को, कि, किसी देश को बर्बाद करना हो तो उसका एक रेशियो बना लो। आइए रेशियो पाँच किलो राशन और चावल गेहूं पे इसने सुबह और शाम का सिस्टम बना दिया है। लोकाभिरामम रणि रगधीरम राजीव नेत्रम रघुवंशनाथम कारुण्य रूपम करुणाकरंतम श्री रामचंद्रम शरणम प्रपदे। आप किसको अलग करना चाहते हैं?
आप मुस्लिम हैं और
हिंदुस्तान के अंदर दंगा भड़काया जा रहा है। आज वही लोग सत्ता में बने बैठे हैं तो वो जगह जगह से दंगा भड़काते हैं, जहां से उनका जो है सिस्टम काम करने लगता है कि अब वोट की राजनीति ठीक हो गई है, तो कहते कि हाँ काम जो होना था हो गया।
किसकी मांग?
अभी जुल्मों सितम की आग बुझाने की बात कर, ऐ दिल तू आए दिल को दिल से मिलाने की बात कर, फैलेगी रोशनी, फैलेगी रोशनी तेरे कुर्बो जवार में, शम्मे वफा जहां में जलाने की बात कर। कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर हर गली में एक आवाज़ है कि जो नफ़रत की प्रयोगशाला तैयार करके चला रहे हैं, इनको हटाना है और सेकुलरिज्म को लाना है। और सेकुलरिज्म के सवाल पे पूरा हिंदुस्तान का, वो किसान हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे नौजवान हो, चाहे स्टूडेंट हो, हर तबके का आदमी, हाथ गाड़ी चलाने वाला हो, चाहे ठेला चलाने वाला हो, रिक्शा चलाने वाला हो, सारा नौजवान आपको देख रहा है। और आपसे बता दे रहा हूं, जिस देश का हाथ गाड़ी चलाने वाला और श्रम करने वाला किसान जब और अपने हाथों की खुर्दी उंगलियों से साड़ी बनाने वाले बुनकर और आपके किसान, ये सारे जब एक मुंह से आवाज़ लगा रहे हैं कि हमें नफरत की प्रयोगशाला को हटाना है और देश को बचाना है। क्यों? कि जब देश की लड़ाई लड़ी जा रही थी, क्योंकि हमारे भी बाबा फ्रीडम फाइटर रहे हैं, और जब देश की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो उस समय जात ही देश था और देश ही धर्म था। न उस समय कोई जाति थी, न उस समय कोई धर्म था, देश ही सब कुछ था। और आज देश के रखवालों, समझदारी से पैर रखो, देश के साथ गद्दारी करना बंद कर दो। ये नफरत फैला के धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, मजहब के नाम पे, अगड़े पिछड़े के नाम पे किसी को बर्बाद मत करो, नहीं तो ये देश को बनाने में एक सदी लगी है और जलने में लम्हा लगेगा। जलाओ मत। जो है वोट की राजनीति में कुर्सी पाने के लिए देश को बर्बाद मत करो, नहीं तो देश बर्बाद होगा, इंसानियत बर्बाद हो।
कौन कर रहा है दे, देश को बर्बाद कौन कर रहा है?
अरे अरे आप देख तो रहे
और जो लूटा, जो देश को देश को सत्तर सालों से लूटा, उससे आप सवाल नहीं करेंगे?
जी। एक बात बताइए, सवाल जो सत्ता में रहता है उस, उससे होना चाहिए कि जो सत्ता में नहीं उससे होना चाहिए? आप बता दीजिए।
नहीं, सवाल उससे भी होना चाहिए जिसने खा गया।
नहीं, जो आप एक मिनट, आप वर्तमान में, आप प्रेजेंट में जी रहे हैं कि पास्ट में जी रहे हैं?
एक चीज बताइए, एक चीज़ बताइए, अगर आप एक एक अरे सर सवाल सुन लीजिए।
आप ये बताइए कि जो आदमी सरकार में है, जो जनता का प्रतिनिधित्व कर रहा है, सवाल उससे होना चाहिए।
लेकिन जो जो इंसान जो इंसान पहले लूट घसोट किया हो क्या उससे सवाल नहीं करेंगे कि तुमने लूटा क्यों?
एक बात सुन लीजिए, कोई आप सबूत तो बता दो।
सत्ता परिवर्तन होते के साथ भूल जाइएगा उसने क्या किया नहीं किया।
मेरी बात समझिए, एक सुई नहीं बन रही थी देश में जहां आपकी आवाज जाना चाह रही है। पता करो, पूरा गांधी परिवार ने देश के लिए अपने बाप दादाओं को खोया है। इसको इतिहास को पढ़ो आप और पूरे देश को नहीं, मैं बत, आपने नहीं नहीं आपने जिसको लूटने के लिए बात कहा है उसको मैं बता रहा हूं।
सिर्फ गांधी परिवार ने पूरे देश ने खोया है, पूरे देश के लोगों ने आज़ादी दिलाई है।
आप इशारे में जो बात कहना चाह रहे हैं, मैं खुली बात कर रहा हूं आपसे। आपने जिसको बताया कि सत्तर साल कांग्रेस की सरकार थी, सत्तर साल, लेकिन सुई नहीं बन रही थी देश के अंदर। लेकिन राजीव गांधी ने साइंस से लेकर और सुई तक की व्यवस्था कराया। आज जो लोग जमीन से स्लीपर में लगा के आसमान पे जो शर्त लगाए रखे हैं, उनसे पूछो जिसने कहा था कि हम स्लीपर वालों को भी हवा में उड़ाएंगे। अरे स्लीपर भी पैर से चली गई मेरे दोस्त, स्लीपर भी बचा नहीं है। मैं तो आंशिक क्षेत्र पूर्वांचल से आता हूँ। पूर्वांचल की हालत यह है मेरे दोस्तों कि किसान जो है खाने बगैर मर रहा है और ये सरकार पाँच किलो राशन देकर उसको खाली सिर्फ जो है, हिटलर ने कहा था कि किसी कौम को, किसी समाज को, कि, किसी देश को बर्बाद करना हो तो उसका एक रेशियो बना लो। आइए रेशियो पाँच किलो राशन और चावल गेहूं पे इसने सुबह और शाम का सिस्टम बना दिया है कि खाओ और इस इतने ही में पड़े रहो। जब इंसान खाएगा, आप बताओ, हमारे घर के अगर बच्चे घर ही में अगर भोजन मिलता हो, एजुकेशन मिलता हो, घर ही में पड़े रहेंगे, वो बाहर का वातावरण नहीं जानते। अगर मैं आजमगढ़ से दिल्ली नहीं आता तो मैं दिल्ली की आबो हवा नहीं जानता, दिल्ली के बारे में नहीं जानता। अननोन बन के यहाँ से मैं तो डर के मारे कुछ साथियों ने कहा कि यहाँ पे आ, जो है सत्ता के दलाल टाइप जो है वह ऐसे गुंडे मवाली घूम रहे हैं कि आप बच के रहना, ये लाल टोपी वालों को खोज रहे हैं। मैंने कहा मैं दिल से उनको खोज रहा हूँ। क्यों? कि वो भी तो मेरे परिवार के हैं। अगर हिंदुस्तान का खून अगर लहू उनके सीने में होगा तो एक बात जरूर वो कहेंगे कि दो चार कदम चलने को चलना नहीं कहते, और जो मंजिल नहीं पहुंचे उसे रास्ता नहीं कहते। माना कि हम सब पत्रकार साथियों गौर करिएगा, दो चार कदम चलने को चलना नहीं कहते और जो मंजिल नहीं पहुंचे उसे रास्ता नहीं कहते। माना कि हम सब बुरे से बुरे हैं, कुछ लोग तो अच्छों को अच्छा नहीं कहते। हमारे साथ में हमारे छोटे भाई हैं अनुराग जी हैं। आपसे बता दूं, जब ये सच बोलते हैं तो ये कुछ लोग इनको ढूंढते हैं। मैं ईमानदारी से कह रहा हूं कि हिंदू कहीं के हैं न मुसलमान कहीं के हैं, दोनों यही रहेंगे, दोनों यही एक हैं। न अनुराग को आज़ाद नेता से कोई अलग कर पाएगा, न आज़ाद से अनुराग से कोई अलग कर पाएगा, क्योंकि हिंदुस्तान गंगा जमुनी तहजीब का नाम है। क्योंकि जिस गंगा के पानी से वजू बनाकर मुस्लिम समाज के लोग मस्जिद को जाते हैं, उसी गंगा से और जो है स्नान ध्यान करके हिंदू समाज के लोग जो है आपके मंदिरों को जाते हैं। तो मुझे राम की वो चौपाई मुझे हमेशा याद रहती है, क्योंकि मैं जो लेटेस्ट रामचरितमानस पे लोग चला रहे हैं मैं उस पर बोलना नहीं चाहता, लेकिन चार लाइन की मेरी पंक्ति जरूर नोट कर लेना कि लोकाभिरामम रामम रणिरगधीरम राजीव नेत्रम रघुवंशनाथम कारुण्य रूपम करुणाकरंतम श्री रामचंद्रम शरणम प्रपदे। आप किसको अलग करना चाहते हैं?
आप मुस्लिम हैं और ये ये पढ़ रहे हैं, श्री राम का नाम ले रहे हैं।
हाँ मैं पढ़ता हूँ। अरे मर्यादा पुरुषोत्तम राम हमारे आदर्श हैं। अरे आप बताओ कि मोहम्मद साहब आपके आदर्श हैं कि नहीं? फैसला तो आप करो। मेरे दिल में तो कल भी राम थे, आज भी हैं, मरते दम तक रहेंगे।
तो क्या भगवान श्री राम को आप इमाम हिंद कहेंगे?
जी
भगवान श्री राम को आप इमाम हिंद कहेंगे आप?
मैं तो कह रहा हूं कि हमारे आदर्श हैं। आप बताओ कि मोहम्मद साहब आपके आदर्श हैं कि नहीं? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आपके आदर्श हैं कि नहीं? कबीर दास जी आपके आदर्श हैं कि नहीं?
बिल्कुल है, बिल्कुल है,
और जो है रहीम जी आपके आदर्श हैं कि नहीं? वो जो है आप बताओ, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आपके आदर्श हैं कि नहीं? कर्पूरी ठाकुर आपके आदर्श हैं कि नहीं?
बिल्कुल है, बिल्कुल है, लेकिन गांधी परिवार नहीं हो सकता है हमारा।
आपको सोचना पड़े।
खुल के बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कैमरे पे, नहीं हो सकता है।
क्यों नहीं होगा भाई? नहीं, क्यों नहीं होगा? क्यों नहीं होगा गांधी परिवार भाई, जिसने तो अपनी पूरे परिवार को बर्बाद कर दिया।
कैसे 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 माने, कैसे माने, आप बता दीजिए कैसे माने?
अब भाई मनाने का तो मेरे पास कोई ऐसी दवा नहीं है।
क्या कांग्रेस के कांग्रेस के हुकूमत में, कांग्रेस के हुकूमत हुकूमत में देश में दंगे नहीं हुए? अगर नहीं हुए तो आपको मैं बता देता हूँ।
किसकी? अभी मैं यहाँ पे नहीं नहीं मेरी बात सुनो।
आप आप उत्तर प्रदेश से आते हैं, उत्तर प्रदेश से आते हैं, मुजफ्फरनगर नहीं हुआ, हाशिमपुरा नहीं हुआ। अगर आप यहाँ पे कोई पत्रकार साथी बिहार से आते हैं, उनसे पूछ लीजिए क्या भागलपुर नहीं हुआ?
अब एक बात और, एक बात और सुन लो आप। आपने जो हाशिम, मेरी बात समझ लीजिए, ये बहुत गौर से सुनिएगा मेरी बात को।
सरकार किसकी? कांग्रेस की थी।
जो हाशिमपुर आपने जो है वो भागलपुर मुजफ्फरनगर का नाम लिया, जिस लोग लोगों के द्वारा हिंदुस्तान के अंदर दंगा भड़काया जा रहा है, आज वही लोग सत्ता में बने बैठे हैं, तो वो जगह जगह से दंगा भड़काते हैं, जहां से उनका जो है सिस्टम काम करने लगता है कि अब वोट की राजनीति ठीक हो गई है, तो कहते कि हाँ काम जो होना था हो गया। अभी गौर करिए, अभी अभी सुन लीजिए, अभी अभी
किसकी माने, किसकी माने? अभी मौजूदा वक्त की सरकार अगर कहीं पे दंगा होता है तो वो लोग कहते हैं विपक्ष वाले दंगा करा रहे हैं, तो क्या सरकार की बात माने हम?
नहीं, अरे मैं कह रहा हूं, नहीं नहीं सरकार की बात, अरे मैं कह रहा हूं कि जो गलत है वही सरकार में है, और जो गलत काम करवाता है वही सरकार का प्रतिनिधित्व कर रहा है।
सरकार की बात माने हम?
मत करो,
रामनगरी अयोध्या में भव्य मंदिर बनाया जा रहा है, स्वागत कीजिए।
अच्छा है, अच्छी बात है, और उससे ऊंची बने हम स्वागत करते हैं, लेकिन दूसरे धर्म को भी ये आस्था और विश्वास पे चोट मत पहुंचाइए। श्रीमान जी, अगर आप मंदिर जा रहे हैं तो सिखों को भी जाने दीजिए गुरुद्वारा, उनको भी पादरियों को जाने दीजिए, बौद्धिस्टों को भी सारनाथ जाने दीजिए, क्योंकि यह हिंदुस्तान किसी के बाप की जागीर नहीं है, यह हिंदुस्तान सबका है, यह हिंदुस्तान किसी एक का नहीं है। हिंदुस्तान में बसने वाले वो सवा सौ करोड़ लोगों का है, जिन्होंने हाथ की उंगलियों से गाढ़ी कमाई से मेहनत करके सारे लोगों को बनाया।
हिंदुस्तान सबका है, हिंदुस्तान बिल्कुल सबका है, लेकिन उसका नहीं है जो खाता है हिंदुस्तान का और गाता है पाकिस्तान का।
देखिए भाई, ये तो हम कहते हैं, लेकिन अगर ऐसा कोई करता है तो देश के साथ गद्दारी करता है। ऐसे लोगों के साथ आजाद नेता भी उसके साथ नहीं है, लेकिन मैं उसके साथ जरूर हूं कि जो अगड़ा करने के चक्कर में, पिछड़ा करने के चक्कर में और dalit और बैकवर्ड को लड़ाने के चक्कर में और फॉरवर्ड और मनाइटी को लड़ाने के चक्कर का काम करता है, ऐसी नापाक और नफरत भरी आवाज को मैं बार बार आपके चैनल के माध्यम से विरोध करता हूं, क्योंकि जुल्मों सितम की आग बुझाने की बात कर, ऐ दिल तू आए दिल को दिल से मिलाने की बात कर, फैलेगी रोशनी, फैलेगी रोशनी तेरे कुर्बो जवार में, शम्मे वफा जहां में जलाने की बात कर। मैं तो चाहता हूं, मैं तो जंतर मंतर पे आके खड़ा हुआ हूं मेरे दोस्तों, एक हफ्ता से दिल्ली के गलियों में घूम रहा हूं, यहाँ पे नफरत की प्रयोगशाला तैयार की जा रही है। अगर कोई भी समाज का नौजवान अगर सच बोलना चाहता है, समाज का नौजवान किसी भी समाज का हो, अगर देश हित में कुछ कहना चाहता है तो उसकी आवाज़ दबाने की कोशिश करते हैं।
नहीं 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 नहीं। आप जिस चमन को, आप जिस चमन को, महोदय सुनिए नेताजी,
तो मैं ईमानदारी से कह रहा हूं, ये लोकतंत्र है, ये संविधान से चलेगा न कि धर्म से चलेगा। ये देश कॉन्स्टिट्यूशन ये जब भी चलेगा डॉक्टर भीमराव ambedkar के सिद्धांत से चलेगा, न कि धर्म से चलेगा। आज जब जब धर्म संविधान के जो दखल करने का काम किया है, न धर्म धर्म रहा है, न संविधान संविधान रहा है, न इंसानियत इंसानियत रही है। तो आइए हम पत्रकार साथियों आपस में तालमेल बैठाकर हिंदुस्तान को मजबूत करने में और नफरत भरी आवाज को जो है पुरजोर विरोध किया जाए और सेकुलर सरकार को लाने में 2024 में आप सबका समर्थन चाहिए।
चलिए आखिरी सवाल लेना चाहेंगे, आखिरी
लेकिन एक चीज जानिए पत्रकार साथियों, कुछ पत्रकार
आप जनता का दिल जीतिए ना, पत्रकार पत्रकार थोड़ी सरकार बनाएगा, आप जनता का दिल जीतिए।
नहीं नहीं पत्रकार सरकार बनाने की बात कर रहे हैं, पत्रकार तो सरकार चला रहा है, पत्रकार तो सरकार चला रहा है।
आप लोग आप लोग आप लोग नाकामयाब है, जनता आपकी नहीं सुन रही है सर। मान लीजिए कि जनता आपकी नहीं सुन रही है, जनता मोदी के काम से खुश है, जनता भाजपा भारतीय जनता पार्टी से खुश है, आपसे खुश नहीं है।
अरे नहीं, अब एक मिनट, अब मैं बता दूं, कल मोदी जी और अडानी भाई भाई चल रहा था कि नहीं? ईमानदारी बताओ।
हाँ।
इन्होंने लोकसभा में बताया कि 8 करोड़ लोगों तक नल जल योजना पहुंच चुकी है। आए राज्यसभा में 21 घंटा के बाद, मेरे पत्रकार साथियों गौर करिएगा मेरी बात पर, आप लोकसभा में बोल रहे हो कि 8 करोड़ लोगों को मैं नल जल योजना से जोड़ दिया, और जब आपने आने का काम किया राज्यसभा में तो वहां कह रहे हो कि 11 करोड़ लोगों को जोड़ दिया।
जबान फिसल गई।
नहीं नहीं, सुनो मेरी बात, 21 घंटे में 3 करोड़ झूठ बोलने का काम किया है और 24 मई 2014 से अब तक का रिकॉर्ड उठा के देख लो मेरे साथियों। बिजली आई, बिजली आई, 2 करोड़ नौकरियां मिली, काला धन वापस आया। ये जुमलेबाजी से देश चलने वाला नहीं है। लेकिन फर्क इतना है कि सरकार जाने वाली है और स-, जो है समाजवाद, समाजवादी सोच के लोग, वो पिछड़े हो, dalit हो, अल्पसंख्यक हो, वो फॉरवर्ड क्लास के लोग हों, जो समाजवादी सोच रखते हैं, उनकी सरकार 2024 में बनने जा रही है।